निरंतर तब भी किया जा रहा था मुझे आद है कि मेरी शायद पापा की जब आखरी बार बात पार्टी के कुछ नेताओं से हुई थी जब आई सिउ में थे तो उस वग भी जब उनकी बात हुई तो उन्होंने इसी बात को कहा कि क्यों मीडिया में इस तरीके की भ्रामक में से एक बात सपश थी कि पार्टी में कुछ लोग जो संघर्ष के रास्ते पर चलने के लिए तयार नहीं थे जो चाहते थे कि भाया हम लोग कंफर्टेबल पॉलिटिक्स में रहें कि चलिए जो हो रहा है ठीक है होता रहे ऐसे ही गडवंदन है ठीक गडवंदन है पूला नहीं रहा हूं कि अगर जन्ता दल यूनाइटेड लोग जन्शक्ति पार्टी भारते जन्ता पार्टी तीनों दल अगर साथ मिलकर बिहार में विदान सभा का चुनाओं लड़ते तो हम लोग का एक तरफा जिस तरीके से लोग सभा में हम लोग 40 में से 49 सीटे हम ल लोगों ने घूमकर हर एक जिले हर एक प्रखण में जाकर वहां के लोगों से सुझाव लेकर जो हम लोगों ने तयार किया था उसको समलक करने से साफ इंकार कर दिया गया किसी भी गड़बंदन में एक नॉमल प्रैक्टेस रहा है कि आप कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आप करते हैं साजन यूनितम कारिकरं के इसाफ से सरकार चलती है और मेरा भरोसा नहीं था कि भई आपका साथ निश्य बिहार में विकास कर सकता है और मुझे लगता है कि हर वो वेक्ति जिसको बिहार से प्यार है बिहारियों से प्यार है अपने समाज से प्यार है हर वर के लड़ा बट हाँ जैसा मैंने का कि कुछ लोग संगश के रास्ते पर चलने के लिए तयार नहीं थे उन लोगों ने उस वक्त भी उस चुनाओ के दोरान भी जिसमें मुझे दुख के साथ कहना पड़ता बट मेरे चाचा खुद उन्होंने चुनाओ प्रचार में उस वक्त को चुनाओ लड़े थे उनके चुनाओ में वैस्ते जिस तरीके से पूरे प्रदेश भर में कुछ लोगों की भूमी का होनी चाहिए थी उस तरीके से उस वक्त भी देखने को नहीं मिलिवा कहीं ना कहीं आभास कुछ लोगों था कि आज नहीं तो कल पाटी संभवता इन सव कर रहे थे करोना प्रोटोकॉल तब तक लाग हुए इस महामारी से बचाव के लिए कई तरीके के नियम कायदे कानून बनाए गए और उस वक्त हम लोगों ने पुना कुछ समय के लिए अपनी तमाम राजनितिक गतिविधियों पर हम लोगों ने रोक लगाई और उसके फ अब तक दुख मुझे इस बात का है कि जब मैं बिमार था जब मैं बिस्तर पे था उस वग मेरे पीट पीछे जिस तरीके से ये पूरा शडंत्र रचा गया इस बात का मुझे दुख है कि अगर किसी को भी कोई भी तकलीफ होती और जब कि मैंने निरंतर प्रयास किया अप ने रखनी हो और ये समपर नहीं होने के बाद ये समवाध हींता आने के बाद मैंने स्वता अपनी तरफ से मैंने होली के दिन क्योंकि वो दिन मेरे लिए एक कठेन दिन था आप सब ने अनुभव किया कि जब पापा रहते थे तो किस तरीके से हम लोग घर पर होली मनाते ने ही की थी बलकि उस दिन मेरे साथ परिवार के भी लोग नहीं थे चाचा नहीं थे कोई नहीं था था तो उस दिन मुझे वो अकेले पन का एहसास हुआ उस दिन मैंने उनको पत्र लिखा जो पत्र मैंने परसो मैंने अपने ट्विटर हैंडल के मादियम से आप सब के बीच साजा भी कि और उस पत्र में भी अगर आप पढ़ेंगे तो अंत में मैंने यही लिखा कि कुछ भी है आप बात तो कीजे आके, आप मुझे बुला लीजे, जो भी आप अपनी बातों को रखे, पिछले दो दिन तिन से जब ये घटना चकर भी चल रहा था, मैं जानता हूं कि आप सब भी काफी जानना चारे थे कि भई, मैं क्या कहना चारा हूं, मेरा क्या पक्षा, बट मैंने अंत अंत तक मैंने प्रयास किया कि पार्टी और परिवार दोनों को एक जुट करके रख सकूंँ, लास लास तक मैंने कोशिश की, आपने देखा कल पर सो, चाचा की मैं घर भी गया, वहाँ पर जाकर भी मैंने कोशिश की, कल भी मैंने अंत तक, दुपैर तक, मम्मी वेक्तिकार तोर पर वो भी प्रयास कर रही थी चाचा से संबर्ग साधने का 10-15 दिन से वो अलग अलग माध्यंक से उन्होंने भी कोशिश की कि उनसे बाथ करें और परिवार की बात है और मैंने एक बार पहले भी कहा था जब परिवार के एक और मसला आया था कि मैं बहुत जादा सहज महसूस नहीं करता हूँ परिवार की बातों को सारविजनिक तौरबर करने के लिए पर कल जब लांत में आते आते जब इस बात का हैसास हुआ कि शायद अब चीज़े अब हाथ से निकल गई हैं जो मेरी कोशिश परिवार और पार्टी को एक जोट रखने की थी जब वो सफल नहीं हुई तो उसके बाद हम लोगों ने कल पार्टी की राष्टे कारेकारणी की बैठक बुलाई वर्च्वल मीडियम से और उसमें क्योंकि पार्टी में अनुसाशन कायम रहे ये जिम्मेद जानारी भी मेरी है कॉंटरी टू दा बिलीफ कि कुछ लोग जो इस बात का दावा करते हैं या इस बात का इस बात को कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अब चिराग पास्वान लोग जिन्शक्ति पार्टी के राष्टी अध्यक्ष नहीं रहे उन्हें हम लोगों ने राष्ट आने वाले पार्टी के हमारे सेक्रेटी जनरल जनाव अब्दुल खालिक साब मौजूद हैं एक वाजपई साब मौजूद हैं जिन्होंने लीगली इस सम्विधान को ड्राफ्ट करने में एक एहम भूमी का निभाई है तो सम्विधान के अनुसार जो ये दावे किये जा हैं जिस तरीके से कहा जा रहा है कि नहीं उनको हमने राष्ट्य अद्यक्ष के पत से हम लोगों ने उनको हटा दिया या फिर पार्लेमेंट में संसद्य दल का नेता बना बहाई अगर आप मुझे कोई उसमें दिक्कत नहीं थी मैं तो चाहता हूं कि आप आएं और पाटी 370 की बात हो, ट्रिबल तलाक की बात हो, जितने भी रामंदर की बात हो, जितने भी ऐसे मुद्दे हैं, नेरंतर मजबूती से मैं सदन में, अपनी बातों को मैं रखता रहा, मैं चाहूंगा कि भविशे में भी ये रहे, बहराल, पर जिस तरीके से उनको लीडर, उनको चुन गया, ये प्रक्रिया समविधानिक तरीके से, और समविधानिक तरीके से मैं राष्ट के समविधान की नहीं, मैं पार्टी के लोग जिन्शक्ती पार्टी के समविधान की मैं बात कर रहा हूं, समविधानिक तरीके से ये प्रक्रिया गलत है, पार्टी में, पार्टी का ल कौन आपका लीडर ऑफ दा हाउस पार्लिमेंट में होगा लोग जन्शक्ति पार्टी का समविधान इस बात की इजाज़त सिर्व राष्टिय अद्यक्ष या संसद्य बोर्ट के पास है वहाँ पर मौझूदा जो सिटिंग मेंबर ऑफ पार्लिमेंट्स हैं वो आपस में इस बात का नहीं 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 ले सकते हैं ये पार्टी का समविधान कहता है बहाँ इसमें बहुत जादा डिटेल में नहीं जाते हुए क्योंकि संभवता आने वाले दिनों में शायद एक ल नहीं आ रहा था या अपनी बातों को क्योंकि आज हम लोग दिन भार एक लंबे समय तक हम लोगों ने लीगल ओपीनियंस क्या क्या इसमें कॉंसिट्यूशन के अधार पर क्या क्या चीज़ें हैं सुबह से लंबे समय से हम लोगी बैठे के चल रही थी तमाम इन जानकारि के पड़े थे और इमानदारी की बात है बहुत ज्यादा मैं चाता नहीं था कि मसला इस तरीके से बड़े जाशा मैंने कहा कि मेरा हमीशा प्रयास रहा क्याइव परिवार की बाता है। अगर इसको हम लोग बंद कमरे में, अगर आपस में बैठ कर, अगर हम लोग इसको सुलजा पाते, वो मेरा प्रयास जादा था, पर अब जब मेरे पास कोई और विकल बचा नहीं, तो इसलिए आप सब के समक्षा कर, मुझे इन बातों को रखना मेरे लिए जरूरी था, क्यो भी परिस्तिती में, जब वो रिजाइन करते हैं, तो उसकी जगा, दूसरे अद्धेश की निउप्ती की जा सकती है, बड़ ये तमाम बाते हैं, जैसा मैंने कहा, लीगल मैटर्स हैं, यहां पर वाजपरी साब मौजूद हैं, विस्तार में अगर आप इनसे अगर कुछ आ आगे बढ़ रही है, उन्हीं विचारों के साथ वो आगे बढ़ती रहे, इसके लिए जरूरी था कि मैं अपनी बातों को आप सब के माद्यम से मेरे जितने समर्थ रख हैं, या लोग जन्शक्ती पार्टी में जितने लोग विश्वास रखते हैं हमारे पार्टी के तमाम पदादीकारी कल भी मुझे खुशी है कि जब राष्टे कारेकारनी की जब बैठक हुई, तो उस वक्ग भी हमने सारे पदादीकारियों ने जिस मजबूती से पार्टी के पक्ष में अपनी बातों को रखा, पार्टी को आगे लेकर जाने के लिए रखा, पार्टी को पार्टी के पदादीकारी हों जिला, अध्यक्षों, उन सब की सहमती और मजबूती के साथ आने वाले समय में लोगजन शक्ती पार्टी मजबूती से इस लड़ाई को लड़ने के लिए तयार है, पार्टी पापा ने पूरे विश्वास, भरोसे और मेहनत के साथ उन्हों नहीं हो रहा है, इतियास गवार है कई बार ऐसा प्रयास किया गया है, और इसमें मैं पुना मैं बोलूँगा बाटने की जब मैं बात कर रहा हूं तो मैं जन्तादल उनाइट के ही लोगों की मैं खास्तों आप बात कर रहा हूं, दलित महा दलित करने का भी काम उनी लोगो दलत महादलत बनाना सबसे बड़ा उसका एक धारण है तो निरंतर ये बाटने और राज करने की रणीती इन लोग के द्वारा अपनाई जाती है पर जैसा मैंने कहा कि मैं रामलास पासवान का बेटा हूँ मैं एक शेर का बेटा हूँ ना मैं उस वक्त अकेले चुनाओ लडने से डरा जब मेरे पिता के निधन को कुछ समय नहीं बीता था उस वक्त अगर मैं डंके की चोट पर अपने मुद्धो पर अपने अधिकारों के ले जाकर अगर मैं लड़ाई लड़ सकता हूँ तो आज की तारिक में, तो मेरी पार्टी, मेरे साथियों का, पूरा समर्थन मेरे साथ है, मेरी तमाम पदादिकारियों का समर्थन मेरे साथ है, और सबसे वड़ी बात बिहार की जनता, जिस तरीके से सोशल मीडिया के माध्यम से हो, या वेक्तिकत संपर्ग साथने के माध्य आप लोग क्या कोई सवाल नहीं है कि आपके पास कोई अधिकार नहीं है और पत्ता में कारकारी की बैठक करने जाना उसका अधिकारों की आपने बात की या अधिकार मुझे लोग जिंशक्ति पार्टी का सम्विधान ही देता है सम्विधान की जानकारी के अभाव में कुछ लोग कुछ फैसले ले रहे हैं और उनको लग रहा कि वो सही है पर मुझे लगता है कि एक बार जब वो पार्टी का सम्विधान पढ़ेंगे जानकारी लेंगे देखे कोई भी संगटानों वो सम्विधान के अनुरूप ही चलता है आप की विक्तिकत सोच विक्तिकत भावना कुछ और हो सकती है बड़ जो सम्विधान में लिखा है आप उसी के को फॉलो करते वे उसी को मानते वे ही आप निर्ने ले सकते हैं तो जो वो इस बात को कह रहे हैं कि मैं पार्टी कर आश्टिया देक्स्रियू मैंने कहा मैंन मैं उस पर भी मा रहा हूं किसी सार होगा एक तरफा निर्णे ले रहे थे विधान सबा चुनाओं में जितने भी निर्णे लिए गया और आप सब मौझू थे निरंतर बिहार परलिमेंटरी बोड के नेताओं से राय मश्वरा करके उन से बाचीत करकर और अगर उस वक्त अगर उनके अनुसार निर्णे नहीं लिये गए तो ये प्रश्ट उस वक्त उपने चाहिए थे ना कि चुनाओ समाथ होने के छे महीने के बाद उस वक्त ये सवा तो अगर किसी को आपती थी तो उस वक्त उनको आपती रखनी चाहिए थी देखिए जैसा मैंने कहा कि सुबह से लेकर हम लोग चर्चा करी रहें और इसमें क्या बैस्ट लीगल वे आउट होगा क्या हम लोग को अगला कदम उठाना चाहिए उसको लेकर हम सब की चर्चा चल रही है और इसमें पर उसको मानने का मेरे मेरे मानने का उसमें क्या हुदेस है जैसा मैंने कहा कि वह अथौराइज ही नहीं है इस तरीके की बैठक को बुलाने के लिए या इसमें लेगे किसी भी फैसले को पार्टी के Constitution के आधार पर चलना जरूरी है अनिवार है जैसा मैंने कहा कि उन्होंने अपनी जानकारी के हिसाब से लोगसभा अध्यक शोम बिल्ला जी को भी उन्होंने एक पत्र लिख दिया बट पार्टी का Constitution लोग जन्शक्ती पार्टी का समविधान क्या कहता है उसी के अनुसार उसी के अनुरूप आप निड़ने लेंगे ना उससे अलग हटके आप निड़ने नहीं ले सकते तो वो ऑथराइज ही नहीं है तो वो जगता है कि आगे को थोड़ा समय ज़्यादा लग गया सामने आने में थोड़ी सी उसके लिए मैं शारेरिक परिस्तितीक लिए मैं चाहूंगा कि आप उसमें थोड़ा सा मेरा साथ दे मैं अभी भी बहुत ज़्यादा बोल पाऊं आपको भी शाय तहीं नहीं है एसास होगा नहीं तो मैं अभी एक बार शुरू करता हूं तो थोड़ा ज़्या आपको क्या लगता है कि अगर देखा जाए तो निटिस्कुमार के खिलाब बड़े खड़े कि वही अपको अपने बाकियों का तो मुझे नहीं पता बढ़ा जंता दल उनाइटेट का मैं जरूर बोलूँगा उनका हाथ जरूर है और सबसे बड़ी बात पहले तो यह मेरा इंटरनल मैटर है यह मेरी पार्टी का मैटर है जब आपको अपने ही धोका देते तो फिर आप बाहर वालों पर क्या अंगली उठाए तो पहले मुझे इंटरनली इन चीजों को समझना ज़रूरी है किसका हाथ है बाहर से कौन कर रहा है नहीं कर रहा है यह बात की बात है बट हाँ इतना जरूर मैं बोलूँगा कि जंदा दल उनाइटेट के नेताओं ने जिस तरीके से भूमी का निभाई और जैसा मैंने पहले भी कहा कि एक परंपरा रही है बाटो और साशन करोगी डिवाइड करते हैं दलत महा दलत करने का प्रयास किया आज भी पार्टी में और अभी से नहीं एक लंबे समय से कई बार मैंने कई विबिन चैनल हों पर पहले भी मैंने बी मैंने देखा कि इस तरीके की बाते आती ही थी कि बहुत अपर अब यह जानकारी में यह विशह पहली बार अगर मेरी यादधा सही है तो शायद 8 जनवरी के आसपास ये विशे मेरे संग्यान में आया उन्ही के द्वारा एक लिखा हुआ पत्र मुझे दिया गया था और उसमें उन्होंने कुछ बातों का उन्होंने जिक्र किया जो उनके साथ कुछ घटना घटी जिस सांसत का उन्होंने जिक्र किया मेरे भाई प्रिंसराज के बारे में उन्होंने कुछ बातों को कहा जब मैंने उन से प्रिंस से जब मैंने इन बातों को जानना चाहा तो उन्होंने दूसरा पहलू मेरे सामने रखा उनका वर्जन तोडली डिफरेंट था और जिस मौतरमा ने इन बातों को खा उनका वर्जन तोडली डिफरेंट था दोनों का उसके बाद मैंने एक बाद मैंने प्रियास किया कि अगर दोनों आमने सामने बैठते हैं तो आमने सामने बैठ कर अगर कोई confusion है उसको सौट आउट किया जा सकता है पर सामने बैठाने के बाद मुझे इस बात का एहसास हुआ कि वो जो बाते कह रही हैं और ये जो बाते कह रहे हैं दोनों में जमीन आस्मान का फर्क है और दोनों के अपने-पने मजबूत पक्ष है मैं investigating authority नहीं हूँ उसके बाद मैंने दोनों को इसी बात का सुझाव दिया मैंने कहा कि आप लोग पुलिस के पास जाएं F.I.R आप लोग दर्ज करा है और जो सही है investigation का matter है investigate होगा प्रिंस संभफता शायद वो पुलिस के पास गये उन्होंने अपनी F.I.R दर्ज की और उसके बाद मेरी उनसे मेरी कभी दुबारा मुलाकात नहीं ही तो मुझे उनका पक्ष नहीं पता कि उसके बाद उन्होंने क्या क्या है मैं कोई मेडियेटर की भूमी का निभाने के लिए मैं authorized ही नहीं हूँ मेरे पास एक शिकायत आई मेरे पार्टी के एक सांसत के बारे में थी मैंने पार्टी के डिसिब्रिनी कमीटी को भी इस बात की मैंने जानकारी दी पर हाँ समझ में आया कि ये matter लीगल विशे से जुड़ा हुआ है इसमें पुलिस ही investigate करके इसको solve कर सकती है इसमें मेरी कहीं से कोई गुणनी काई है मैंने तो पुलिस के पास जाने की मैंने बात की तो मैं ऐसा क्यों कहूंगा मैंने तो प्रिंस को भी मैंने बोला चिराग अपना चिराओं के दौरान खुद को हनुमान कहा था और देश के एक बड़ी निता को राम कहा था इस वक्त जब हनुमान मुसिबत में है तो क्या आप राम से मदद मांगे या किसी तरह के मदद की पेशकर्श की यह है हनुमान को अगर मदद मांगनी पढ़े राम से तो तो फिर हनुमान कहे के और राम कहे के आप प्रस्तावा कौन थे जब मैं अध्याच बना था तो उसके प्रस्तावा कौन थे खुद वही थे उन्होंने ही मेरे नाम को प्रपोस किया था और इसी जगा इसी जगा पर ये बैठा कुई थी आप सब मौझूद थे और वो सारे टॉक्यमेंट्स हम लोग के पास मौझूद है जब जोरत पड़ेगी सामने रखे रखे इसी जगी उन्होंने बाद के ये पार्टी संदान ते एक बैक्ती है पत्का है जब जोरत प्रपोस कि आपने कहार की जेग्यों की प्लानी पहले सी थी और ये सब के नॉलिज में आपको नहीं लगता है कि करिवान आ रहे आगे आपको वक्त रहते एक्शन लेना चाहिए था प्रपोस के विरूद में आवाज उछा रहे देखिए जैसा मैंने कहा मेरे संस्कारों में नहीं है पापा से मैंने इतना ढहरे और सब को साथ लेकर चलने की सोच मैंने उनसे सीखी है तबी अंतिम-ंतिम तक मैंने प्रयास किया उस दिन जब मैं उनके घर पे भी गया उस दिन की अगर मैं बात बोलू, मैं इमानदारी से मैं शारेरिक तोर पर मेरी शम्ता उतनी नहीं थी कि मैं जाओं और महाँ पर कर सकूँ बर उसके बावजूद मैंने उप्रयास किया मैंने अपनी तरफ से, मैंने आखिर-ाखिर तक मैंने कोशिश की जो आप कदम उठाने की बात कर रही है जैसा मैंने कहा कि चुनाओं के दौरान से कहीं न कहीं अभास था तो पार्टी के इन सांसदों के उपर शायद सस्पेंशन की कारवाई बहुत पहले हम लोगों को कर देनी चाहिए थी पर मैंने अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिश की जब तक इन लोगों ने सामने से मैं सही बोलूँ मैं एक व्यक्तिकत बात मैं जरूर बोलूँगा मेरे पापा का निधन हो गया पापा अब नहीं है मेरे छोड़े चाचा का भी निधन हो गया पार्टी में सेकेंड जनरेशन हम लोग हैं पर पहली जनरेशन में अगर कोई हैं हम लोग ले मैं मेरे अपने भाईयों की बात करें वो चाचा ही थे पापा के बाद मैं उनमें पापा की छवी देखता था और मुझे विश्वास था कि शायद वो मार्क दर्शन करेंगे जैस नितीश कुमार को सीधे आप जिम्मेदार मानते हैं आपकी पार्टी में फूट के लिए और दूसरा सवाल यह यह है कि बीजेपी के निताओं को फूरी तरह से क्लीट चीट देते हैं जो आपकी पार्टी के अंदर वार्ट को आप एक तरफ कह रहे हैं कि यह पार्टी का कमजोर आखा जाता है मैंने चुनाओं में भी इस बात को हमेशा कहा कि मेरा नितीश कुमार जी से कोई वेक्तिगत विरोध नहीं है मैं उनके मुद्दो का विरोध करता हूँ मैं उनकी नीतियों का मैं विरोध करता हूँ आज भी मैं इस बात को मैं कैसे बोलू कि उनकी सी पाटी के मुख्यमंत्री है तो इसलिए और जहां तक रही बात किसी को clean shit देने की मैंने कहा मैं तो फिलाल अभी internally इन बातों को मैं सुलजा रहा हूं लोग जन्शक्ती पाटी का ये internal matter है मैं internally इसको मैं सुलजा रहा हूं आने वाले समय में अगर किसी से बात करने की जुरत पड़ेगी किसी प्लैटफॉर्म पर इन बातों को डिसकस करने की जुरत पड़ेगी तो उसको भी किया जाएगा मैंने ये पत्र शायद 29 मार्च को मैंने पत्र लिखा था होली के दिन मैंने पत्र लिखा था इस पत्र को लिखते वक्त इस पत्र को कभी सारुजनिक किया जाएगा ये मेरी मंचा कभी नहीं थी कल भी जब मैंने इस पत्र को अपने ट्विटर हैंडल से जब मैंने इसको अपलोड किया उसमें मेरी intention इनके बारे में या इनके विशे को साजा करने की नहीं थी ये एक संजोग ऐसा था कि पूरे उस चार पन्ने के पत्र में एक विशे ऐसा आया एक पैराग्राफ ऐसा आया जहां पे इनके उस घटना चक्र का भी जिक्र था उसको अपलोड करने के बाद जैसे ही मुझे इस बात की जानकारी मिली की संभवता उनका नाम गया है इसमें अपनी नैतिक जम्मेदारी को खुद समझते हुए तुरंट मैंने महाँ से उसको विड्रॉ किया उनके नाम को मैंने अनमाग किया बैराल जैसा मैंने का कि इससे पहले वो खुद ही शोशल मीडिया के माध्यम से मुझे इस बात के लिए प्रवोक करने का उन्होंने प्रयास किया कि आप उस पत्र को आप साजा करें पर मुझे जब अपनी जम्मेदारी का एसास हुआ तो मैंने उसमें से नाम को मैंने हटाया मेरी इंटेंशन उनके वाक्ये के बारे में चर्चा करने की नहीं थी कल मेरी इंटेंशन इस पूरे घटना चक्री जो की मेरे लिए एक बड़ा विशे है मेरी पार्टी में जिस तरीके से टूट हुई उस बात में मेरी भूमी का कहां कहां पर रही वेक्तिगत तोर पर भी एक बतीजे के नाते मेरी क्या भूमी का रही उसको साजा करने की थी अपने समर्थकों के साथ मैं दुखी हूँ बहुत जादा मेरा छोड़ा भाई नहीं मेरे बेटे के समान रहा है वो मुझे आता है बच्वन में मैं उसको बायो केमिस्ट्री यह समय पढ़ाता था तो मेरे लिए प्रिंस कभी ऐसा करेगा मैंने कभी सोचा नहीं था सपने में वेक्तिकत तोर पर बहुत हुँ बहुत दुखी हूँ अब पर जैसा मैंने कहा कि मेरी दोरी भूमी का है बढ़ा कर लेकर जाने की भी भूमी का मेरी है मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूंगा इस से जादा शायद सम्भाव में होगा मेरे लिग से मिए अधिया जल्दी आप लोग के सामने दोबारा होंगा श्राइख केसेद में खिरा भालो सांटे खालो था अ की लिजम घृटिव भी शॉबवगन